सहरसा सहरसा सरायगढ़ nirmali और झंझारपुर रेलखंड पर जल्द ही ट्रेन चलने की उम्मीद जगी है। कोरोना काल में ही रेल लाइन का निर्माण कार्य पूरा कर लिया गया है। स्टेशन निर्माण, टिकट काउंटर और रेल यात्रियों के लिए प्लेटफार्म सहित अन्य सुविधाएं विकसित कर ली गई है। मार्च माह के अंत तक आसनपुर कुफा nirmali झंझारपुर के बीच रेल परिचालन शुरू हो सकती है, जबकि झंझारपुर Darbhanga रेल लाइन पर परिचालन मार्च माह के बाद हो पाएगी। सहरसा सरायगढ़ डैश nirmali और झंझारपुर रेलखंड में रेल अधिकारी कैंप कर योजनाओं को फाइनल कराने में जुटे हैं। रेल पटरियों की साफ सफाई का कार्य युद्ध स्तर पर किया जा रहा है। पूर्व मध्य रेल समस्तीपुर रेल मंडल के अधिकारी जगह जगह पर शिविर लगाकर कार्य पूरा कराने में लगे हैं। नई रेल परियोजना पर रेल पटरी बिछाने के बाद स्पीड ट्रायल भी शुरू हो गया है। सहरसा स्टेशन से सटे वॉशिंग पिट के पास ही पूर्व मध्य रेल समस्तीपुर मंडल का पहला ऑटोमेटिक वॉशिंग कोच प्लांट का शुभारंभ शनिवार को किया जाएगा। वॉशिंग प्लांट के शुभारंभ के बाद ट्रेनों के बाहरी भाग की धुलाई काफी कम समय में होगी, साथ ही पानी की भी बचत होगी। दस मिनट में पूरी ट्रेन की धुलाई हो जाएगी। प्रोजेक्ट इंचार्ज संजीव कुमार कहते हैं कि इस वॉशिंग प्लांट पर डेढ़ करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। वहीं सहरसा स्टेशन पर ही बीस फीट चौड़ी फुट ओवर ब्रिज व सहरसा स्टेशन पर विभिन्न ट्रेनों में कोच की स्थिति की जानकारी के लिए यात्री सुविधा हेतु कोच इंडिकेशन बोर्ड का उद्घाटन भी किया जाएगा। सहरसा सहित अन्य स्टेशनों पर कई निर्माण कार्य को अंतिम रूप दिया जा रहा है, जिसे पूरा कराने के लिए अधिकारी कैंप किए हुए हैं। सहरसा में भी तीन नई रेल परियोजना का शुभारंभ किया जाएगा।